दौर में हमारे लिए जो चीज सबसे जरूरी है वो है हमारी हेल्थ और money. मॉडर्न साइंस आज इतनी तरक्की कर रही है कि अब लगभग हर बीमारी का इलाज साइंस के पास आ गया है और अब तो लोगों की लाइफ एक्सपेक्टेंसी भी बढ़ती जा रही है। जहां लोगों की एवरेज लाइफ एक्सपेक्टेंसी 60 से पैंसठ साल थी, वही अब बढ़कर 70 से 75 साल हो गई है। वहीं अगर हम पैसे यानी money की बात करें तो आज भी वही इन्वेस्टिंग, पर्सनल फाइनेंस और बिजनेस प्लानिंग की ही बात होती है और इन चीजों को समझकर शायद ही कोई अच्छा इन्वेस्टर बना हो। ओवर the years हमने ये सीखा कि डॉक्टर कैसे बनते हैं, इंजीनियर कैसे बनते हैं, लॉयर कैसे बनते हैं। इन सब के बारे में हमने प्रॉपर पढ़ाई की और फिर इन स्किल्स को लर्न किया। लेकिन शायद ही कोई हो जिसने पर्सनल फाइनेंस को पढ़कर डेप्ट मैनेजमेंट की स्किल्स सीखी हो या जिसने बहुत पैसे सेव कर लिए हों। इसकी मेन वजह यही है कि हमने फाइनेंस को भी बाकी सब्जेक्ट्स की तरह ही समझा है। जैसे फिजिक्स में हम लॉ और रूल्स को समझते थे, ठीक इसी तरह हमने फाइनेंस को भी समझा। हमने फाइनेंस के फॉर्मूलाज और रूल्स सब याद कर लिए और यहीं पर हम गलती कर जाते हैं, क्योंकि फाइनेंस को फिजिक्स की तरह नहीं समझा जाता है, बल्कि फाइनेंस या यूं कहें हमें money की साइकोलॉजी को समझना होता है। दोस्तों नमस्कार, कुकू एफएम पर मैं हूं आरजे गौहर परवेज। आज हम जिस बुक पर डिस्कशन करने जा रहे हैं उस बुक का नाम है psychology of money, timeless lesson on wealth, greed and happiness और इसके ऑथर हैं मॉर्गन हॉसेल। दोस्तों पैसा आपको हर जगह दिखेगा और पैसा ही हमारी लाइफ को अफेक्ट करता है और हमें कंफ्यूज भी करता है। हर इंसान का पैसे को लेकर अलग-अलग परसेप्शन है और हर इंसान अपने अपने परसेप्शन के अकॉर्डिंग ही बिहेव करता है। ऑथर कहते हैं कि फाइनेंस को लेकर अक्सर हम यही सोचते हैं कि इसे भी बाकी सब्जेक्ट्स की तरह ही फॉर्मूलाज और रूल्स के हिसाब से समझा जा सकता है और अक्सर हम फाइनेंस को समझने के लिए कई सारे फार्मूलाज और रूल्स का यूज भी करते हैं, लेकिन फिर भी कई बार ऐसा भी होता है कि सारे फार्मूलाज और रूल्स अप्लाई करने के बाद भी हम फाइनेंशियली स्ट्रांग नहीं हो पाते। इसकी वजह सिर्फ यही है कि हम फाइनेंशियली स्ट्रांग इसलिए नहीं हो पाते क्योंकि हम फार्मूले तो सारे याद कर लेते हैं, लेकिन हम अपने अंदर वो एटीट्यूड और बिहेवियर डेवलप नहीं कर पाते हैं जो पैसे सेव करने के लिए हमारे काम आए। यानी आप पैसे को तभी सेव कर पाएंगे जब आप अपने अंदर के बिहेवियर को बदलेंगे। आप अपने अंदर ये साइकोलॉजी डेवलप करेंगे कि आपको वाकई में पैसे सेव करने हैं और आपको फाइनेंशियली फ्री होना है। दोस्तों आज की इस बुक समरी को जब आप सुनेंगे तो आपको यह मालूम होगा कि साइकोलॉजी ऑफ money एक्चुअल में होती क्या है, किस तरह अपने बिहेवियर की वजह से ही हम रिच और पुअर बनते हैं। अक्सर हमारे मन में यह सवाल चलता है कि बिल गेट्स इतने अमीर कैसे हो गए, क्या बिल गेट्स अपने लक की वजह से अमीर हुए थे या फिर उन्होंने अमीर होने के लिए मेहनत की थी? आखिर कैसे दुनिया के सबसे बड़े इन्वेस्टर्स वॉरेन बफेट ने अपनी सारी वेल्थ 50 से 60 साल की एज के बाद बनाई? क्या पैसे को अट्रैक्ट करने के लिए हमें पैसे की तरफ भागने की जरूरत है? क्या पैसे को हम्बल बनकर अट्रैक्ट किया जा सकता है? इन सब सवालों का जवाब आज आपको मिल जाएगा। इसके अलावा आपको साइकोलॉजी ऑफ money को समझाने के लिए कई सारी केस स्टडीज भी दी गई और उन केस स्टडीज से आपको ये मालूम होगा कि पैसा बचाने के लिए किसी भी तरह की टेक्निकल स्किल्स की जरूरत नहीं पड़ती।